तो हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Tech Theory and Practical पर। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, हमने इससे पहले भी इलेक्ट्रिकल लाइसेंस से संबंधित बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं और आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं कि जो supervisor Class-A Licence बनता है उसमें किस प्रकार का ऑब्जेक्शन आता है और उस ऑब्जेक्शन का आपको रिप्लाई कैसे देना है। अब उस ऑब्जेक्शन के बारे में बात करें तो यहाँ पे ऑब्जेक्शन आया था Gazette Notification का। तो यहाँ पे हम पूरी सारी डिटेल के साथ में आपको बताने वाले हैं कि Gazette Notification क्या होता है और Gazette Notification आपको कहाँ से मिलेगा और कैसे अपलोड करना है और उसमें आपको क्या पढ़ना है या फिर क्या फील करना है, इन सभी के बारे में हम आगे इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। यानी कि दोस्तों, जब आप supervisor Class-A Licence के लिए अप्लाई करते हो तो वहां पे जब आप इस Gazette Notification का ध्यान नहीं रखते हो तो वहां पे आपका ऑब्जेक्शन आ जाता है और वही ऑब्जेक्शन आपके लाइसेंस को बनने में एक महीना या फिर दो महीने लेट भी करवा सकता है। तो, तो इन सभी से बचने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना पड़ेगा, जिससे कि आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलते हैं, बात करते हैं Gazette Notification के बारे में।
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, S S O Rajasthan dot government dot in आपको यहाँ पे लगा के गूगल के अंदर सर्च करना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको आपका जो यूजर नाम और जो पासवर्ड है वो यहाँ पे आपको इंटर करके और यहाँ पे आपको कैप्चर कोड जो आपको दिख रहे हैं वो लगा के उसके बाद में आपको यहाँ से लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे तो उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार का एक विंडो देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, ई I D app जो है वो उसको ओपन करना है। यहाँ से आपको सीधा मिले तो ठीक है, नहीं तो आपको क्या करना है, क्विक सर्च में यहाँ पे ई I D कर लिख के उसके बाद में यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ से आपको मिल जाएगा ई I D app. तो इस ई I D app के ऊपर हम डबल क्लिक करके इसको ओपन करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक हमें दे रखा है कि this information your about to submit is not secure, ठीक है ना। तो हमें यहाँ पे सेंड एनीवे के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में हमारे सामने एक और पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि government of Rajasthan electrical inspector की डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाती है। यहाँ पे एक्टिव एप्लीकेशन यानी कि जो हमने यहाँ पे एप्लीकेशन फिल की है, एक्टिव जो प्रोसेस में है अभी, उनके बारे में यहाँ पे आपको बा-, बताएंगे। तो यहाँ पे देखना S S O I D लिखी हुई है, उसके बाद में सर्विस टाइप यानी तो किस प्रकार के लाइसेंस के लिए आपने अप्लाई किया था, यहाँ पे यानी कि सुपरवाइजर क्लास ए के लिए अप्लाई किया था, और उस वो भी फ्रेशर था, ठीक है ना। और डॉक्यूमेंट अपलोड कब किए थे, 10 सितंबर 2020 को। और उसके बाद में जो एप्लीकेशन आईडी है वो भी यहाँ पे इन, इनको दे रखी है। और एप्लीकेशन आईडी आपको कब मिलेगी, जब आप आ, पेमेंट पे करवाओगे ना, उसके बाद में आपको एप्लीकेशन आईडी भी मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप आगे की साइड में देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि परमिट सर्टिफिकेट लाइसेंस नंबर, यानी कि जब आपका लाइसेंस बन जाएगा तो उसके बाद में यहाँ पे आपके लाइसेंस का नंबर यानी कि परमिट का नंबर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अभी ये लाइसेंस नहीं बना है, ये लाइसेंस अभी डिपार्टमेंट के प्रोसेस में चल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ, कुछ ऑब्जेक्शन भी आया हुआ है इस लाइसेंस के ऊपर, तो वो हम इस ऑब्जेक्शन का आज रिप्लाई देंगे, ठीक है ना। तो वो किस प्रकार से देना है वो हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है कंटिन्यू, तो इसके ऊपर कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू पे ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर डिपार्टमेंट का एक और पेज खुलेगा। यहाँ पे आप कोने की साइड में देखोगे तो मेन्यू का बटन दे रखा है, तो इस मेन्यू के बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने चार ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सबसे पहला है कि डाउनलोड, यानी कि जब आपका इलेक्ट्रिकल लाइसेंस बन जाएगा तो इस ऑप्शन से, डाउनलोड के ऑप्शन से आप इस आपका सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद में है ट्रैक ऐप, यानी कि आपने जो लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था तो उसका स्टेटस आपको जानना है, ठीक है ना, कि अभी लाइसेंस किस प्रोसेस में चल रहा है, तो वो आप ट्रैक ऐप के माध्यम से यहाँ पे स्टेटस देख सकते हो। उसके बाद में है पेमेंट फॉर फ्रेश, यानी कि यहाँ से आप जो इलेक्ट्रिकल लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ से आपको पेमेंट करवाना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, दो ऑप्शन दे रखा है, परमिट टू वर्क है, उसके बाद में एक और एग्जाम मोड है, यानी कि लाइसेंस दो प्रकार के होता है, एक एग्जाम मोड भी होता है, एक नॉन एग्जाम टाइप होता है। तो नॉन एग्जाम टाइप आपको लाइसेंस बनाना है तो आपको क्या करना है, परमिट टू वर्क के ऊपर क्लिक करना है, और एग्जाम देके आपको लाइसेंस बनाना है तो ऊपर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है ना। ये तो हो गया पेमेंट का ऑप्शन। उसके बाद में यहाँ पे दे रखा है माई प्रोफाइल, यानी कि जिस लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है और उसके लिए आपने प्रोफाइल में आपकी डिटेल, पर्सनल डिटेल है, जो भी डॉक्यूमेंट है, एक्सपीरियंस है, ठीक है ना, तो वो सभी आपकी आपने जो अपलोड किए हैं वो इस माई प्रोफाइल के अंदर बताएगा। तो अब यहाँ पे हम बात करने वाले थे ऑब्जेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले हम जाएंगे ट्रैक ऐप के ऊपर। ट्रैक ऐप को आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करते हो तो यहाँ पे लिखा आ रहा है कि एप्लीकेशन करंट स्टेटस, यानी कि जो आपने एप्लीकेशन फिल किया था, आपने फॉर्म फिल किया था, उसका अभी करंट में स्टेटस क्या चल रहा है वो यहाँ से आपको मालूम पड़ेगा। तो यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी भी दे रखी है, सबमिशन डेट भी दे रखी है, ठीक है ना, और एप्लीकेशन स्टेटस जैसे कि दे रखा है पेंडिंग विथ एप्लीकेंट है, अभी पेंडिंग चल रहा है। उसके बाद में यहाँ पे आप नीचे की साइड में जाओगे तो यहाँ पे लिखा है ऑफिसर पोस्ट, यानी कि ऑफिसर पोस्ट।
तीन होती है, ठीक है ना। सबसे पहले जाता है आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है क्लर्क के पास में जाता है, और जब क्लर्क इसको पास कर देता है तो मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फॉर्म कहीं नहीं रुकने वाला है, ठीक है ना। जो ऑब्जेक्शन आएगा वो क्लर्क वहाँ पे ऑब्जेक्शन दे देगा, ठीक है ना। उसके बाद में आपका हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्शन नहीं आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखते हैं क्लर्क ने यहाँ पे सबमिशन डेट हमारे छब्बीस सितंबर थी, तो यहाँ पे इन्होंने स्टेटस में क्या है कि पेंडिंग विथ एप्लीकेंट, यहाँ क्लर्क ने यहाँ पे क्या किया, ऑब्जेक्शन रिमार्क किया है कि upload complete gazette notification your university, यानी कि जिस यूनिवर्सिटी से आपने B-TECH कर रखी है उसका एक कंप्लीट Gazette Notification है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, यानी कि फिल करना पड़ेगा। अब बात आती है Gazette Notification क्या होता है, तो Gazette Notification जिस भी यूनिवर्सिटी से आप B-TECH कर रहे हो, ठीक है ना, तो उसकी मान्यता से संबंधित है, ठीक है ना। जो यहाँ पे आ, किसी कॉलेज को मान्यता मिलती है केंद्र सरकार राज्य सरकार के द्वारा, तो उस आ, मान्यता के संबंधित एक Gazette Notification होता है उस कॉलेज का, तो वो आपको यहाँ पे फिल करना है। तो बात आती है Gazette Notification सर हमें मिलेगा कैसे, तो आपको क्या करना है, आपने जिस भी यूनिवर्सिटी से B-TECH कर रखी है तो वहाँ से आपको क्या करना है, संपर्क करना है और प्रिंसिपल वहाँ के आपको Gazette Notification सेंड कर देंगे, उस Gazette Notification को यहाँ पे आपको अपलोड करना है। तो आप समझ गए होंगे कि Gazette Notification क्या होता है। ये एक यूनिवर्सिटी का जो मान्यता के लिए जो एक प्रमाण पत्र के हैं यहाँ पर, तो वो होता है Gazette Notification, जो कि यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ता है। ये किसके लिए अनिवार्य है, तो जिस किसी भी आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से B-TECH कर रहे हो तो वहां पे आपको इस Gazette Notification को फिल करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात आती है सर Gazette Notification को अपलोड कहाँ करें, क्योंकि इसका अलग से कोई कॉलम है ही नहीं, कहाँ करें हम इस Gazette Notification को अपलोड, तो हम वो भी हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन, ठीक है, तो इसके ऊपर हम करते हैं क्लिक, और जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रिप्लाई टू ऑब्जेक्शन में कि choice any option from below list, यानी कि इस ऑप्शन जो दे रखे हैं तो इसमें से जो आप अपलोड कर रहे हो उसके रिलेटिव आपको यहाँ से इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि हम Gazette Notification को अपलोड कर रहे हैं, ठीक है, तो Gazette Notification के संबंधित यहाँ पे कोई ना कोई एक रिमार्क आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देखो तो I have uploaded complete and clear scan copy of gazette notification of the university as per deficiency, यानी कि यहाँ पे Gazette Notification की जो हमने स्कैन कॉपी है वो एकदम क्लियरली है, ठीक है ना, यूनिवर्सिटी की है, वो हम अपलोड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है ना, राइट कर देना है, और उसके बाद में आप नीचे की साइड में पेज को ड्रॉप डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अटैचमेंट, ठीक है ना। तो यहाँ पे सीधा सबसे पहले अगर बात करें तो यहाँ पे दे रखा है एप्लीकेंट फोटो, तो फोटो तो आपने पहले से ही अपलोड कर रखा होगा, ठीक है ना। और उसके बाद में सिग्नेचर, तो सिग्नेचर भी आपने पहले से अपलोड कर रखे होंगे। उसके बाद में आता है डिग्री, ठीक है ना, वो भी आपने अपलोड पहले से कर रखी होगी। और उसके बाद में अपलोड मार्कशीट और date of birth, date of birth के लिए आपको टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी पड़ती है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना आपको। और मेडिकल सर्टिफिकेट भी आपने अपलोड कर रखा होगा। उसके बाद में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आता है और नीचे के साइड में एक और ऑप्शन आ रहा है एक्सटिंग परमिट सर्टिफिकेट कॉपी। तो इस ऑप्शन के अंदर आपको क्या करना है, Gazette Notification को अपलोड करना है। तो यहाँ पे हम इस ऑप्शन के अंदर ध्यान से देखना आपको, एक्सटिंग परमिट और सर्टिफिकेट कॉपी लिखा हुआ ना, इसके अंदर आपको क्या करना है, Gazette Notification को अपलोड करना है। तो चॉइस के बटन के ऊपर हम क्लिक करते हैं और सीधा हम जाते हैं डाउनलोड में और हमारा यहाँ पे Gazette Notification पड़ा है, वो भी नौ सौ अट्ठासी के बी का है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो यहाँ पे आप पीडीएफ के रूप में किसी भी प्रकार का आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हो तो वो एक एमबी से कम होना चाहिए। एक एमबी से अधिक हो गया तो आपको ऑब्जेक्शन वापस आ जाएगा। तो इस बात को आप ध्यान से सुनिएगा और ध्यान रखना है आपको कि किसी भी प्रकार का आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर रहे हो तो वो एक एमबी से कम होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमारा यहाँ पे एक एमबी से हमने कम कर दिया है, ठीक है ना। पहले यहाँ पे हमारे पास में था सात एमबी समथिंग था, उसके बाद में हमने ऑनलाइन रिड्यूसर के माध्यम से इस पीडीएफ की साइज को कम कर दिया है, ठीक है। नौ सौ अट्ठासी हो गई के बी। तो अब हम इसको अपलोड कर देते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि दे रखा है, उसके बाद में आपको ओके के बटन पे ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे कि लिखा आ रहा है योर डॉक्यूमेंट इज अपलोडेड, ठीक है। तो ओके के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखा आ रहा है योर डॉक्यूमेंट इज अपलोडेड, यानी कि हमने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो अपलोड हो गया है। अब हम यहाँ से ओके के बटन पे क्लिक कर देते हैं और नीचे की साइड में जो सबमिट का बटन है तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से सबमिट के बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जैसे कि लिखा आ रहा है your response to objection has been send to department, यानी कि आपका जो रेस्पॉन्स था ऑब्जेक्शन के संबंधित वो डिपार्टमेंट को भेज दिया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ से हम कर देते हैं ओके। अब हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा कि हमने क्या ऑब्जेक्शन किया है और क्या ऑब्जेक्शन आया था और रिप्लाई क्या दिया है, ये हमें यहाँ से देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आया था upload complete gazette notification your university, ठीक है ना। तो यहाँ से हमने क्या किया है कि I have uploaded complete और clear scan copy of gazette notification, ठीक है। तो वो कब रिप्लाई दिया है, डेट ऑफ रिप्लाई एक सितंबर को हमने रिप्लाई दे दिया है यहाँ से। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, पंद्रह से एक महीने के बीच में हम यहाँ पे वेट करेंगे, उसके बाद में देखते हैं कि इनका वापस क्या ऑब्जेक्शन आता है या फिर क्लियर होता है। ये हम आपको वापस इसका आगे के वीडियो में स्टेटस बताएंगे। अगर आपको किसी प्रकार का ऑब्जेक्शन के संबंधित या फिर इलेक्ट्रिकल लाइसेंस से संबंधित कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के अंदर आप टेलीग्राम के माध्यम से भी मुझे मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम के माध्यम से भी मुझे मैसेज कर सकते हो। मैं आपका हर एक का रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। और मैंने आगे भी रिप्लाई दिया है, किसी की कहीं प्रॉब्लम आई है तो उनका रिप्लाई भी दिया है, और किसी को ज़्यादा भी प्रॉब्लम थी तो मैंने उसको वापस फ़ोन करके उनको बोला है कि भाई क्या ऑब्जेक्शन आया है और क्या आपको प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है ना। और किसी का तो मैंने खुद भी उसमें ऑब्जेक्शन के रिप्लाई दिया है, ठीक है ना। तो आपकी जहाँ तक होगी मैं हेल्प करूँगा, ठीक है ना। और आपका एक ही कर्तव्य बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे लिए यही गुरु दक्षिणा है। तो आपका फर्ज भी बनता है कि गुरु दक्षिणा देने का। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके नज़दीकी या फिर कोई भी जो दोस्त इलेक्ट्रिकल से संबंधित है, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं कि जो इलेक्ट्रिकल से संबंधित ही नहीं है, ठीक है ना, तो उनको भी भेज रहे हो तो नहीं, जिनको ये वीडियो आपको लगता है कि वास्तव में उसके लिए ये फायदेमंद साबित हो सकता है तो उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और उसको बताओ कि भाई इलेक्ट्रिकल लाइसेंस भी कुछ होता है, और वो इलेक्ट्रिकल लाइसेंस आप जब बनाओगे तो आप कहीं पर भी प्राइवेट कंपनी में, लिमिटेड कंपनी में आप लगने जाओगे तो वहाँ पे ये बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।